हरे कृष्णा, राधे राधे। श्री ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज हम श्री सुखसागर महापुराण के प्रथम स्कंद का नवा अध्याय सुनेंगे, जिसमें शरशैया पर पड़े भीष्म पितामह द्वारा युधिष्ठिर आदि को धर्मोपदेश देना और भीष्म का शरीर त्याग करने का वर्णन है। सूत जी कहते हैं, हे शौनक, इस प्रकार महाभारत युद्ध में मारे गए राजाओं के शोक से अत्यंत विहल होकर युधिष्ठिर कुरुक्षेत्र में शरशैया पर पड़े हुए भीष्म पितामह के पास गए। उनके साथ उनके सब भाई सोने से सुशोभित उत्तम घोड़ों से युक्त रथों पर चढ़कर उनके पीछे पीछे गए। व्यास और धौम्य आदि महर्षि भी उनके पीछे पीछे चले। इसके अतिरिक्त कितने ही ऋषि मुनि और ब्राह्मण भी पितामह भीष्म के पास ज्ञानोपदेश सुनने के लिए वहां जा बैठे। तब युधिष्ठिर ने वहां पहुंचकर भीष्म जी का पूजन किया और स्वतः ही रोते रोते अपने हृदय का दुख प्रकट किया। तब धर्मराज को पश्चाताप से संतप्त होते जान बानों की शैया पर पड़े भीष्म जी ने कहा, हे धर्मपुत्रो, अब तुम लोग किसी प्रकार की चिंता ना करो। तुम लोग एक तो वैसे ही अत्यंत पराक्रमी और महान प्रभाव वाले हो, दूसरे जनार्दन श्री कृष्ण तुम्हारे साथ हैं। अब तक जो कुछ तुम्हारे विरुद्ध हुआ है उसमें काल की ही प्रधानता जानो, क्योंकि काल सबसे बली है। इंद्र आदि लोकपाल सब उसके वश में हैं। हे राजन, वह बलि काल किस समय क्या करना चाहता है, यह साधारण मनुष्य को जानने की बात नहीं है। उसे जानने के लिए तो विद्वान भी मोहित हो जाते हैं। इस कारण इन दुख सुख आदि को ईश्वर के वश समझकर तुम उनके अनुवर्ती हो, अनाथ प्रजाजनों की रक्षा करो। देखो, यह श्री कृष्ण आदि पुरुष साक्षात नारायण रूप हैं। ये सभी प्रजाओं की रक्षा और कल्याण के लिए ही अपनी माया से संसार को मोहित करते हुए यदुवंशियों में गुप्त होकर विचरते हैं। इनके अत्यंत गुप्त प्रभाव को श्री भगवान शिवजी ही जानते हैं। फिर तुम लोग तो उन श्री कृष्ण जी के प्रिय मित्र और अत्यंत उपकारी हो। वे तुम्हारे मामा के पुत्र, विश्वासी दूत, साथी और मंत्री भी हैं। उन पर सर्वात्मा, सर्वदर्शी, अज्ञेय, अहंकार रहित श्री कृष्ण जी को पाकर भी तुम्हें परामर्श देने वाले की क्या न्यूनता है। आहा, ये श्री कृष्ण जी कितने दयालु हैं, जिन्होंने मुझ प्राण त्यागते हुए को अंत में आकर दर्शन दिए हैं। जो इन श्री कृष्ण जी के मन लगाकर उनकी भक्ति करता है, जो इनके नामों का स्मरण करता है, जो इनका जप करता हुआ शरीर त्याग करता है, वह संसार के आवागमन से मुक्त हो जाता है। हे युधिष्ठिर, अब मेरी यही इच्छा है कि जब तक मेरे प्राण ना छूटे तब तक ये सर्वदा प्रसन्न मुख श्री कृष्ण जी मेरे समक्ष विद्यमान रहें। सूत जी कहते हैं, भीष्म जी के ऐसा कहने पर धर्मराज युधिष्ठिर ने उन शरशय्या पर पड़े हुए महात्मा से अनेक प्रकार के धर्म संबंधी प्रश्न किए। उन प्रश्नों में मनुष्य के सर्वसाधारण धर्म से लेकर वर्णों और आश्रमों के धर्म, वैराग्य और अनुराग की उपाधियों से युक्त निवृत्ति और प्रवृत्ति मार्ग का भीष्म जी ने वर्णन किया।
साथ ही साथ उन्होंने धन धर्म, राजधर्म, मोक्ष धर्म, स्त्रियों के धर्म और विष्णु जी के सब धर्मों को संक्षेप में और कहीं कहीं विस्तार से भी वर्णन करके अनेक प्रकार के इतिहासों सहित धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष का विषाद विवेचन किया। इस समय धर्म चर्चा करते हुए उनके देह त्यागने के योग्य उत्तरायण का समय आ गया, जिस समय को अपनी इच्छा से शरीर त्यागने वाले योगी जन चाहते हैं। उस समय को देखकर भीष्म जी चुप हो गए। फिर उन्होंने अपने समक्ष स्थित पीत पट से सुशोभित आदि पुरुष चतुर्भुज श्री कृष्ण जी को देखा और मुक्त होने के लिए मुग्ध मन से उनका ध्यान किया, जिससे उनके समस्त अमंगलों का नाश हो गया। श्री कृष्ण ने उनके शरीर पर अपना हाथ फेरा, जिससे उनके शरीर से अस्त्र पीड़ा जाती रही और इंद्रियों का भ्रम नष्ट हो गया। इसके बाद भीष्म जी ने बड़े प्रेम से श्री कृष्ण की स्तुति की। तब स्तुति करते हुए उन्होंने कहा, हे परमानंद को प्राप्त देवताओं में श्रेष्ठ कृष्ण, आपके चरणों में मेरा नमस्कार है। आप अपनी माया से विहार करने वाले और सबके जीवन मरण के आदि स्थान हैं। हे तमाल के समान नील रंग, सूर्य की किरणों के समान पीताम्बर लपेटे हुए, अलकावली युक्त कमलवत मुख वाले अर्जुन के मित्र, मेरी यही अंतिम इच्छा है कि आपके चरणों में मेरी निष्ठा भक्ति होए। हे युद्ध में घोड़े के खुरों की धूली से धूसरित इधर उधर शीघ्रतापूर्वक गमन करने के कारण बिखरे हुए केश वाले, श्वेत बिंदुओं से सुशोभित मुख वाले, मेरे तीक्ष्ण बाणों की चोट सहन करने वाले, सुंदर कवच से सुशोभित कृष्ण, आप में मेरा मन पूर्ण रूप से प्रेम करे। हे अपने मित्र अर्जुन का वचन सुनकर शीघ्र ही अपनी और शत्रु की सेना के बीच में रथ खड़ा करके अपने भ्रुकुटी मात्र से शक्तियों की शक्ति हरने वाले, आप में मेरा प्रगाढ़ प्रेम होवे। हे अर्जुन की कुबुद्धि को हरने वाले कृष्ण, मैं बारंबार आपको नमस्कार करता हूँ। हे भगवान, यदि आप अर्जुन के सहायक न होते तो वह अपनी दुर्बुद्धि के कारण युद्ध में शत्रुओं को कदापि न मारता, परंतु आपने आत्मज्ञान देकर उसे बड़ा साहसी बना दिया। हे अच्युत, आप वही सत्पुरुष हैं जो मेरी प्रतिज्ञा को सत्य करने के लिए अपनी प्रतिज्ञा को त्याग रथ से नीचे उतर रथ का पहिया ले मुझे वैसे ही मारने चले जैसे हाथी को मारने के लिए सिंह चलता है। हे जनार्दन, तब आपके भय से पृथ्वी कांपने लगी और उसी संभ्रम में आपका दुपट्टा पृथ्वी पर गिर गया। तब मैंने आप पर बाणों का तीसरा भीषण प्रहार किया और जब आपका कवच कट गया तब जिस आपके शरीर से रुधिर बहने लगा, मैं ऐसे श्री कृष्ण जी को जो मुझे मारने के लिए हठात मेरे ही सामने आए थे, उन मुकुंद भगवान को प्रणाम करता हूँ। वे ही भगवान मेरी गति हों। फिर जो अपने कुटुंबियों के ही समान अर्जुन के रथ की रक्षा करने वाले, हाथ में रथ हाँकने का चाबुक लिए, घोड़ों की बागडोर हाथ में पकड़े और जो उस दशा में अद्भुत शोभायमान हो रहे थे, उन भगवान कृष्ण को मैं अपने इस मृत्यु काल में प्रणाम करता हूँ और उनकी शरण लेता हूँ। वे मुझे अपनी शरण में रखें।
जिन भगवान ने उन्माद से अंध गोपियों का भी आदर किया, जिन्होंने गोवर्धन धारण कर अनेक लीलाएँ की और जो युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ में पूजित हुए, आज मैं उन्हें अपने सामने देखकर अपने आप को धन धान्य मानता हूँ। सूत जी कहते हैं, इस प्रकार बारंबार परमात्मा श्री कृष्ण का ध्यान करते हुए अपने सब बाह्य वृत्तियों को भीतर रोककर भीष्म जी शांत हो गए। तब भीष्म जी ब्रह्म गति को प्राप्त हो गए। ऐसा जानकर वहाँ उपस्थित जनों में सन्नाटा छा गया। देवताओं और मनुष्यों द्वारा बजाए हुए नगाड़े बजने लगे। राजाओं में स्थित साधुजन भीष्म जी की प्रशंसा करने लगे। आकाश से फूलों की वर्षा होने लगी। मुनिजन प्रसन्न होकर श्री कृष्ण की स्तुति करने लगे। तत्पश्चात श्री कृष्ण और धृतराष्ट्र की आज्ञा के अनुसार युधिष्ठिर ने उनका शव आदि सब संस्कार किया और पुनः हस्तिनापुर आकर तपस्विनी गांधारी और माता कुंती को समझाते हुए राज्य भार संभाला। यहाँ पर पहले स्कंद का नवा अध्याय समाप्त होता है। हरे कृष्णा, राधे राधे।